हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Energy Consideration के बारे में। देखिए, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात करें तो उसमें जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट होते हैं तो इस रिएक्शन में एनर्जी में किस तरह से चेंजेज आते हैं, रिएक्शन एक्सोथर्मिक होगी या रिएक्शन एंडोथर्मिक होगी, और जब रिएक्शन प्रोसीड होगी तो उसमें कौन कौन से स्टेप्स में कितनी एनर्जी चेंज होती है, उसी के बारे में हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। देखिए, किसी भी ऑर्गेनिक रिएक्शन की बात करें तो उसमें पहले बॉन्ड ब्रेकिंग होती है और फिर नए बॉन्ड्स बनते हैं। अब जब बॉन्ड ब्रेक होते हैं तो एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है और जब बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है तो एनर्जी लिबरेट होती है। अब इसके बेसिस पर हम ये पता लगा सकते हैं कि जो रिएक्शन है वो एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है। अब इसको समझने के लिए हम मीथेन और क्लोरीन की रिएक्शन करवा रहे हैं, जिससे क्लोरोमीथेन और HCl का फॉर्मेशन हो रहा है। देखिए, अगर रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलती है तो ये बॉन्ड ब्रेक होगा और ये बॉन्ड ब्रेक होगा। अब इस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमें इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहेगी और इस बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहेगी। फिर अगर इन दोनों के टोटल की बात करें तो इन दोनों बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए हमें इतनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहेगी। फिर जब प्रोडक्ट बनेंगे तो इस बॉन्ड के बनने के लिए इतनी एनर्जी रिलीज होगी और इस बॉन्ड के लिए इतनी एनर्जी रिलीज होगी और ये हो जाएगा टोटल एनर्जी का अमाउंट जो रिलीज होगा या लिबरेट होगा। अब अगर हम इन दोनों एनर्जी को कंपेयर करें तो जब प्रोडक्ट बनेंगे तो ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी और इन दोनों का डिफरेंस 27 किलो कैलोरी मोल हो जाएगा। मीन्स जब ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में प्रोसीड होगी तो इतनी एनर्जी लिबरेट होगी। अब यहाँ पर एनर्जी लिबरेट हो रही है तो ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक रहेगी। अगर हम इस रिएक्शन को रिवर्स कर देते हैं तो उस केस में 27 किलो कैलोरी पर मोल जितनी एनर्जी कंज्यूम होगी। अब यहाँ पर एनर्जी कंज्यूम हो रही है तो रिएक्शन एंडोथर्मिक हो जाएगी। अब ये तो बात हो गई एंडोथर्मिक और एक्सोथर्मिक रिएक्शन की। इसके अलावा किसी भी रिएक्शन को प्रोसीड होने के लिए और कौन कौन सी एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहती है, तो पहले बात करते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। देखिए, चाहे रिएक्शन एंडोथर्मिक हो या एक्सोथर्मिक हो, रिएक्शन को स्टार्ट होने के लिए कुछ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। देखिए, जब रिएक्शन स्टार्ट होती है तो पहले बॉन्ड ब्रेक होते हैं, तो बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहेगी। अब ये एनर्जी रिएक्शन को कहाँ से मिलती है? देखिए, अगर हम Physical Chemistry की बात करें तो उसमें हम एक टॉपिक केमिकल काइनेटिक्स पढ़ते हैं और इस केमिकल काइनेटिक्स के अकॉर्डिंग जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो रैपिडली मोशन करते रहते हैं और उनके पास काइनेटिक एनर्जी होती है। अब कोई भी रिएक्शन जब प्रोसीड होती है तो ये रिएक्टिंग मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ प्रॉपर अलाइनमेंट में आते हैं और फिर एक दूसरे के साथ कोलाइड करते हैं।
अब इस तरह के कोलिजन से जो मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी होती है वो या तो केमिकल एनर्जी में ट्रांसफॉर्म होती है या सिस्टम की पोटेंशियल एनर्जी में ट्रांसफॉर्म होती हैं। तो इस तरह से हम कह सकते हैं किसी भी रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए जो रिक्वायर्ड एनर्जी होती है वो रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स के कोलिजन से सप्लाई होती हैं। और अगर हम सिस्टम को हीट करते हैं तो उससे रेट ऑफ कोलिजन इंक्रीज होती है और इस तरह से जो रिक्वायर्ड एनर्जी है वो भी इंक्रीज होती है। अब देखिए किसी भी रिएक्शन के रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स के बीच में जो होने वाले कोलिजन की बात करें तो वो सारे इफेक्टिव नहीं होते हैं, मीन्स वो सारे उस रिएक्शन के लिए रेस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं। अब कौन से कोलिजन इफेक्टिव होंगे तो देखिए ऐसे कोलिजन्स जिनमें पार्टिसिपेट करने वाले मॉलिक्यूल्स के पास एक ऐसी मिनिमम एनर्जी होती है जिसकी वजह से वो रिएक्शन को स्टार्ट करते हैं। अब कोलिजन करने वाले मॉलिक्यूल्स में अगर ये मिनिमम एनर्जी नहीं होती है तो वो कोलिजन इनइफेक्टिव रहेगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स के कोलिजन से ऑब्टेन होने वाली केमिकल या पोटेंशियल एनर्जी का वो मिनिमम अमाउंट जो कि रिएक्शन के लिए रिक्वायर्ड होता है उसी को हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। मीन्स एक मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है जिसकी वजह से रिएक्शन प्रोसीड होती है, उसी को हम एक्टिवेशन एनर्जी कहते हैं। अब एक्सोथर्मिक रिएक्शंस की बात करें तो इस केस में जो रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स हैं वो कोलिजन के थ्रू इस रिक्वायर्ड इनिशियल एनर्जी को सप्लाई करते हैं और उसके बाद रिएक्शन जो है वो स्पॉन्टेनियसली प्रोसीड होती हैं। देखिए एक्सोथर्मिक रिएक्शन के केस में हीट रिलीज होती है और वो ही इनिशियल एनर्जी के फॉर्म में यूज होती हैं। लेकिन अगर हम एंडोथर्मिक रिएक्शन की बात करें तो उसमें जो हीट है वो एब्जॉर्ब होती है, तो रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए हमें हीट के फॉर्म में उसको एनर्जी सप्लाई करनी पड़ती है और इस वजह से जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक्टिवेट होते हैं। अब इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर हम x की रिएक्शन yz के साथ करवा रहे हैं जिससे xy और z बनते हैं। अब इस रिएक्शन में जो स्टेप्स इन्वॉल्व हैं उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए जब रिएक्टेंट्स रिएक्ट करेंगे तो एक ट्रांजिशन स्टेट या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स बनता है जो कि इंस्टेंटली प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये ट्रांजिशन स्टेट या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स क्या होता है तो उसको हम इस ग्राफ से समझते हैं। देखिए यहाँ पर हमने रिएक्शन प्रोग्रेस और पोटेंशियल एनर्जी के बीच में ग्राफ प्लॉट किया है। ये कर्व एक्सोथर्मिक का है और ये एंडोथर्मिक रिएक्शन का है। यहाँ पर ये पॉइंट रिएक्टेंट के लिए है, मीन्स ये रिएक्टेंट की एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है और जो सी पॉइंट है वो प्रोडक्ट की एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर बात करें बी पॉइंट की तो ये ट्रांजिशन स्टेट या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स को रिप्रेजेंट कर रहा है।
देखिए, जब रिएक्शन प्रोसीड होती है तो जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल हैं पहले उनकी एनर्जी इंक्रीज होती है। मीन्स यहाँ पर जो एनर्जी बैरियर है वो उनको क्रॉस करना पड़ता है। अगर ये एनर्जी बैरियर क्रॉस नहीं होता है तो उस केस में रिएक्शन प्रोसीड नहीं होती है। तो इस एनर्जी बैरियर को क्रॉस करने के लिए जो रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स हैं उनके पास ये मिनिमम एनर्जी होनी चाहिए। मीन्स यहाँ पर जो जितना डिफरेंस है उतनी एनर्जी रिएक्टिंग मॉलिक्यूल्स के पास होनी चाहिए। और बी स्टेट पर जो स्टेट बनती है उसको हम ट्रांजिशन स्टेट कहते हैं। देखिए, इस केस में जो यहाँ पर बॉन्ड्स बनते हैं वो पार्शियल बॉन्ड्स होते हैं, इस वजह से ये जो ट्रांजिशन स्टेट या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स हैं वो स्टेबल नहीं होता है। और इसके साथ ही इस पॉइंट की एनर्जी भी हाईएस्ट होती है, इसलिए ये अनस्टेबल भी होता है। इसके बाद अगर हम ए पॉइंट और सी पॉइंट की एनर्जी का डिफरेंस देखते हैं तो ए पॉइंट की एनर्जी सी पॉइंट से ज़्यादा है। मीन्स जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हैं तो एनर्जी डिक्रीज हो जाती है और यही एनर्जी लिबरेट हो जाती है और इसी वजह से हम इसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। फिर बात करें एंडोथर्मिक रिएक्शन की तो ट्रांजिशन स्टेट उसी तरह से बनेगा, लेकिन अगर हम ए और सी को कंपेयर करें तो सी की एनर्जी ए के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। मीन्स जब रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट होते हैं तो एनर्जी इंक्रीज हो जाती है। तो हम कह सकते हैं ए से सी में कन्वर्जन जब होता है तो एनर्जी इंक्रीज हो जाती है और ये एनर्जी हीट के एब्जॉर्प्शन की वजह से इंक्रीज होती है। तो इस वजह से इस रिएक्शन को हम एंडोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। तो यहाँ पर हम इन दोनों कर्व्स की बात करें तो इसमें एक एनर्जी बैरियर है और इसी एनर्जी बैरियर को क्रॉस करने से जो रिएक्शन है वो प्रोसीड होती है और इस कर्व का जो हाईएस्ट पॉइंट है उस पर ट्रांजिशन स्टेट या एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स बनता है। अब जैसा कि हमने डिस्कस किया था, जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स हैं उसमें जो बॉन्ड्स होते हैं वो पार्शियल होते हैं, तो इस वजह से हम एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स को एक ट्रू मॉलिक्यूल्स नहीं कह सकते। और एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स के स्टेट में जो सिस्टम है वो मैक्सिमम एनर्जी पॉजेस करता है, इसलिए वो अनस्टेबल होता है। या हम कह सकते हैं जो एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स है वो इन्फिनाइटली शॉर्ट लाइफ का होता है और रेडिली प्रोडक्ट्स में डिकम्पोज हो जाता है। अब अनस्टेबल होने की वजह से एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स को हम आइसोलेट नहीं कर सकते। फिर बात करते हैं ट्रांजिशन स्टेट और इंटरमीडिएट की। देखिए, अभी हमने एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स के बारे में डिस्कस किया था और उसको हम कर्व के इस पॉइंट से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम ट्रांजिशन स्टेट भी कहते हैं और इसको हम आइसोलेट नहीं कर सकते। लेकिन कुछ रिएक्शंस ऐसी होती हैं जिनमें एक स्टेज और आती हैं जिसको हम इंटरमीडिएट कहते हैं। देखिए, इंटरमीडिएट एक ऐसी केमिकल एंटिटी होती है जिसको हम आइसोलेट कर सकते हैं। अब इसका रीज़न ये होता है क्योंकि इसकी एनर्जी जो है वो ट्रांजिशन स्टेट के कंपैरिजन में कम होती है, तो ये ट्रांजिशन स्टेट के कंपैरिजन में ज़्यादा स्टेबल होता है।
अब इन दोनों के डिफरेंस को हम x से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए यहाँ पर x जितना ज़्यादा होगा उस केस में इंटरमीडिएट उतना ही स्टेबल होता है। फिर इस इंटरमीडिएट के लिए एक एनर्जी बैरियर और होता है जिसको इसको क्रॉस करके प्रोडक्ट में कन्वर्ट होना होता है। तो हम कह सकते हैं ऐसी रिएक्शंस जिनमें सिर्फ एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स बनता है उसमें एक एनर्जी बैरियर होता है, और ऐसी रिएक्शंस जिसमें इंटरमीडिएट इन्वॉल्व होता है उसमें दो एनर्जी बैरियर्स होते हैं। एक होता है ट्रांजिशन स्टेट का और दूसरा होता है इंटरमीडिएट के बाद का। फिर बात करते हैं एक्टिवेशन एनर्जी पर कैटलिस्ट का क्या इफेक्ट होता है। देखिए जनरली हम पढ़ते हैं जो कैटलिस्ट होता है वो रेट ऑफ रिएक्शन को अल्टर करता है। अब जनरली हम कैटलिस्ट का यूज ऐसी रिएक्शंस के लिए करते हैं जिनकी रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होती है। तो कैटलिस्ट क्या करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करने में जनरली काम में लिया जाता है। अब ये कैसे करेगा, तो देखिए इसको हम इस ग्राफ की हेल्प से समझते हैं। यहाँ पर जो डार्क लाइन बनाई गई है उसमें हमने कैटलिस्ट यूज नहीं किया है, तो इसका एनर्जी बैरियर इस पॉइंट पर है। अगर हम इस रिएक्शन में कैटलिस्ट ऐड कर देते हैं तो कैटलिस्ट क्या करेगा, जो एक्टिवेशन एनर्जी है उसको कम कर देता है, मीन्स जो एनर्जी बैरियर है उसको कम कर देता है। अब एनर्जी बैरियर कम होने की वजह से क्या होगा, जो रिएक्टेंट के मॉलिक्यूल्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इस एनर्जी बैरियर को इजीली क्रॉस कर लेंगे और इससे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बनता है। तो सिंपली हम कह सकते हैं जो कैटलिस्ट हैं वो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट में किसी भी तरह का चेंज नहीं करता है, वो जस्ट क्या करता है, एक्टिवेशन एनर्जी को डिक्रीज कर देता है और उस वजह से जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो फास्ट हो जाती है।